नमस्कार दोस्तों, NCERT की क्लास एट्थ की हिस्ट्री किताब चल रही है और उसका चैप्टर नंबर एट्थ का पार्ट टू है। पार्ट वन मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। इसी की पैरेलली स्पेक्ट्रम में भी मैं आपसे सोशल रिफॉर्म मूवमेंट की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे भी सोशल रिफॉर्म मूवमेंट्स की ही बात हो रही है। यहाँ पे कास्ट और सोशल रिफॉर्म के बारे में बात करेंगे। इससे पहले भी हम लोगों ने सोशल रिफॉर्मर्स के बारे में बात की है, कैसे उन्होंने कास्ट इनइक्वालिटीज को अपोज किया। जैसे फॉर एग्जाम्पल राजा राम मोहन रॉय जी ने एक पुराने बुद्धिस्ट टेस्ट टेक्स्ट को ट्रांसलेट किया, जिसके बेसिस पे कास्ट को क्रिटिसाइज किया गया था, कास्ट सिस्टम जो प्रेवलेंट था इंडिया में उसको क्रिटिसाइज किया गया। तो रिलीजियस टेक्स्ट, ऐसे रिलीजियस टेक्स्ट जो कास्ट सिस्टम को क्रिटिसाइज करते थे, इस पे ये लोग जोर मारते थे। फिर आप देखोगे प्रार्थना समाज ने क्या किया, प्रार्थना समाज ने भक्ति के सिद्धांत पर फोकस किया। प्रार्थना समाज ने भक्ति के सिद्धांत के थ्रू बताया कि देखिए भक्ति का सिद्धांत सबके लिए अवेलेबल है। इस भक्ति के सिद्धांत में स्पिरिचुअल इक्वालिटी की बात की गई है, यानी हर कास्ट के लोगों के पास स्पिरिचुअल यूनियन करने का अधिकार है भगवान के साथ। बॉम्बे में एक ऑर्गेनाइजेशन एक्टिव था, परमहंस मंडली, 1840 में बना था। इसका तो काम ही ये था कि भैया ये जो कास्ट डिस्टिंक्शन है इनको सोसाइटी से हटाओ। आप देखोगे कई बार जो रिफॉर्मर्स हैं, जो रिफॉर्म एसोसिएशंस के मेंबर हैं, जो कि हमारी सोसाइटी में रिफॉर्म लाने की बात कर रहे थे, जरूरी नहीं है ये लोअर कास्ट के हो, कभी-कभी बार ये अपर कास्ट के भी हुआ करते थे। इनकी सीक्रेट मीटिंग्स होती थी। इन सीक्रेट मीटिंग्स में ये लोग बात करते थे कि कैसे जो कास्ट के टैबूज हैं कि भैया लोअर कास्ट के लोगों के साथ खाना नहीं खा रहे हैं, उनको छू नहीं रहे हैं, ये सब हटाने की ज़रूरत है अगर हमको सोसाइटी को अपनी स्ट्रांग करना है तो। ओके, फिर आप देखोगे there were also others who question the injustices of the caste social order. भैया कास्ट सोशल ऑर्डर के अंदर जो कुछ भी गलत हो रहा था उसके खिलाफ भी बहुत से लोगों ने आवाज़ उठाई। एक चीज़ ने इसमें बहुत मदद की। आप देखोगे नाइनटीन सेंचुरी के दौरान क्रिश्चियन मिशनरीज इंडिया में आए और उन्होंने ट्राइबल ग्रुप्स के लिए, लोअर कास्ट के लोगों के लिए, गर्ल्स और वुमेन के लिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स खोले, जहां पे इन लोगों को पढ़ाया लिखाया गया और अपनी पढ़ाई लिखाई के आधार पे धीरे धीरे इन लोगों ने समझना शुरू किया। जो मार्जिनलाइज सेक्शंस थे, जो डिसएडवांटेज सेक्शंस थे हमारी सोसाइटी के, उन्होंने समझना शुरू किया कि हमारा शोषण हो रहा है जिसके खिलाफ हमको लड़ने की जरूरत है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों ये बता दूं कि आप वीडियो पर लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा, शुरू में बताना भूल गया। मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन नहीं मिल रही है तो नीचे दिए गए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम ग्रुप को इसलिए भी और ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि कुछ और इंपॉर्टेंट अपडेट आएगी, कोई ऐसी चीज़ जो कि मैं नई अपलोड करना शुरू कर रहा हूँ अपने चैनल पे, तो सबसे पहले मैं टेलीग्राम में अपडेट करूंगा उसका। साथ साथ आप मुझसे इंस्टाग्राम पे भी जुड़ के अपने डाउट्स पूछ सकते हैं या फिर बातचीत कर सकते हैं, और मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल मेंबर भी बन सकते हैं। फिर आप देखोगे कि इसी समय पे अर्बनाइजेशन का फिनोमिना हो रहा था। आप देखोगे जो ब्रिटिश राज था वो ब्रिटिश राज पूरी तरीके से घर घर बैठ चुका था इंडियन सोसाइटी में। अभी इस ब्रिटिश राज के चलते बहुत सारी फैक्ट्रीज बन रही थी शहरों में, अर्बनाइजेशन हो रहा था शहरों, शहरों में। उस अर्बनाइजेशन के चलते बहुत सारे लेबर की ज़रूरत थी, तो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ खुली। तो गांव में जो पुअर लोग थे और खासकर जो डिप्रेस्ड क्लासेस थी, जो लोअर क्लासेस थी, जिनको जो धर्म के ठेकेदार थे, अपर क्लास के लोग दबा रहे थे, उनको ये लगा कि चलो यार गांव छोड़ के शहरों में चलते हैं, अगर गांव में रहेंगे तो ये ठेकेदार, ज़मींदार, जोतेदार हमको जीने नहीं देंगे। तो लोग ये शहर में आ गए। शहर में आके ये लोग फैक्ट्रियों में काम करने लगे। अभी फैक्ट्रियों में काम करने से भी इनकी हालत कुछ खास बहुत अच्छी नहीं हुई, बट गांव से तो कुछ भी बेहतर था इनके लिए। म्यूनिसिपैलिटीज़ में इनको जॉब मिल गई। फिर आप देखोगे कि सिटीज़ का जब एक्सपेंशन हुआ तो बहुत तरीके का काम आया, डिमांड लेबर बढ़ा। तो आप देखोगे कि drains had to be dug, roads laid, तो रोड बनानी है तो उसके लिए मोरंग गिट्टी बिछानी है, ठीक है, बिल्डिंग्स बनानी है, सिटीज़ को साफ करना है तो इसके लिए coolies, diggers, carriers, bricklayers, sewage cleaners, sweepers, palanquin bearers, rickshaw pullers, समझ रहे हैं ना। डिगर्स मतलब गड्ढा खोलने वाले, कुली मतलब सामान को एक जगह से दूसरी जगह लेने वाले, उनको कैरियर्स भी बोलते थे। ब्रिक लेयर्स यानी ईंटें लगाने वाले, सीवेज क्लीनर्स जो, जो गटर वगैरह साफ करते थे, स्वीपर साफ सफाई वाले, पैलेंक्विन बेयर्स मतलब वो झांकियां सी होती थी ना पहले, एक पालकी सी होती थी, उस पालकी को लेके चला करते थे अपने कंधे पे ला you know टांग के, उसको बोला जाता था पैलेंक्विन बेयरर्स। तो ये सब लेबर प्रोवाइड करने के लिए ये जो गांव के गरीब लोग थे ये शहर पहुंचे। अभी ज्यादातर ये गरीब थे, जो कि देखिए गांव का जो थोड़ा बहुत भी पढ़ा लिखा तबका है, जो थोड़ा बहुत वेल टू do तबका है, वो कभी शहर नहीं जाएगा। उसको पता है शहर जाऊंगा मेरा एक्सप्लॉयटेशन होगा। अभी गांव में खासकर वो लोग जो कि लोअर क्लास के थे, जिनको अपर कास्ट वाले ऑलरेडी एक्सप्लॉइट कर रहे थे, उनको लगा कि यार गांव में रहने से तो अच्छा है शहर चल लेते हैं, ठीक है। फिर और भी कुछ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज के लिए, हालांकि ये एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज बहुत अच्छी नहीं थी, जैसे कि आसाम में टी प्लांटेशंस थी तो वहां पे टी प्लांटेशंस में काम करने गए लोग। उसी समय पे मॉरिशस, त्रिनिदाद, इंडोनेशिया, यहाँ पे भी इंग्लैंड की बहुत सारी कॉलोनीज थी जहाँ पे टी प्लांटेशंस में काम करने की ज़रूरत थी, और भी बहुत सी प्लांटेशंस थी जिनमें काम करने की ज़रूरत थी। तो भर भर के लेबरों को इंडिया से यहाँ पे ले जाया गया। आप देख सकते हैं कूली शिप, यानी वो लोग जो कि मॉरिशस में जाके काम करेंगे प्लांटेशंस में, उनको इस शिप में भर के ले जाया जा सकता है। इस कूली शिप का नाम है जॉन एलन। बहुत सारे इंडियन लेबरर्स को ये मॉरिशस लेके गया, वहां पे इनसे बहुत तरीके का हार्ड लेबर कराया जाता था। ज़्यादातर जो ये लेबर्स थे वो लोअर कास्ट के थे, इंडियन सोसाइटी में काफ़ी परेशान थे। इनको लगा कुछ पैसे ही मिलेंगे खाने को, इस कास्ट सिस्टम से आज़ादी मिलेगी, तो ये भी शिप पे बैठ के जाने लगे। हालांकि इनको पता नहीं था कि आगे प्रॉब्लम्स कितनी ज़्यादा है। तो आप जाओगे मॉरिशस में आज की डेट में तो वहाँ पे बहुत सारे इंडियन ओरिजिन के लोग सेटल्ड हैं। ये जो हमारे यहाँ से लोग गए थे ना वहाँ पे काम करने के लिए, इन्हीं के आप समझ सकते हो कि नेक्स्ट लीनेज है, ये पूर्वज थे और उनकी नेक्स्ट लीनेज आज भी मॉरिशस में बहुत सारे इलाकों में आपको सेटल मिल जाएगी। Mauritius, Trinidad, Indonesia, Caribbean islands, हर जगह मिलेंगे आपको ये लोग।
ओके, फिर आप देखोगे दोस्तों कि अब आपको मैंने पहले भी बताया कि उस समय काम के बेसिस पे दोस्तों ऑक्यूपेशंस को बांट दिया गया था। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर जूते बनाने का टास्क देखो तो जूते बनाने के लिए चाहिए लेदर। अभी जो लेदर वर्कर्स थे दोस्तों, इनको अच्छी तरीके से नहीं देखा जाता था। क्यों होता है? क्योंकि भैया लेदर का जब भी काम होता है तो लेदर आपको पता है ना कि जो मरे हुए जानवर होते हैं उनकी खाल से चमड़ा बनता है, ठीक है। तो डेड एनिमल्स के स्किन को, हाइड्स को निकालना, उनकी स्किन को साफ करना, ये काम अब सबके बस का तो था नहीं। अब अपर कास्ट के लोग तो करेंगे नहीं, डर्टी और पॉल्यूटिंग था उनके हिसाब से ये काम, तो कौन करेगा? लेदर वर्कर्स। अब इन लेदर वर्कर्स की एक अपनी कास्ट थी, तो इनको बहुत ज्यादा कंटेम्प्ट से देखा जाता था। लेकिन कुछ समय पे इनको फायदा भी हुआ, जैसे कि जब पहला वर्ल्ड वॉर छिड़ा तो एकदम से जूतों की डिमांड आई। अभी जूतों को बनाने के लिए लेदर चाहिए और लेदर वर्कर्स आपका जो काम है वो एक स्पेसिफिक कम्युनिटी कर रही है। देखिए इस कम्युनिटी का नाम था मदिगास। ये आंध्र प्रदेश में मदिगास आपको शूज बनाते नजर आ जा रहे हैं। तो आप देखोगे कि जब एकदम से शूज की डिमांड बनेगी तो इन लेदर वर्कर्स की भी डिमांड अच्छी हो जाएगी। तो कुछ समय के लिए एक सेलेक्टेड पॉकेट्स में इन लेदर वर्कर्स को थोड़ा बहुत पैसा कमाने का मौका मिल जाएगा। हालांकि यहाँ पे भी इनका काफी शोषण होगा, लेकिन फिर भी इन्होंने उस समय पे अपने जूतों को हाई दामों पे बेचा, थोड़ा बहुत प्रॉफिट कमाया, बाकी कम्युनिटीज से इनकी हालत थोड़ी अच्छी हो गई। मदिगास आप देखोगे एक अनटचेबल कास्ट थी प्रेजेंट डे आंध्र प्रदेश की। ये लोग एक्सपर्ट थे in cleaning hides, tanning them for use and sewing sandals. मतलब कि जानवरों की खाल को उखाड़ना, उसको साफ करना और उसको सीव करके चप्पलें बनाना, जूते बनाना, इसमें ये लोग एक्सपर्ट थे। फिर कुछ और तरीके की नौकरियां भी थी दोस्तों, जैसे कि फॉर एग्जांपल आर्मी में भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज थी। जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की आर्मी थी वो लोग काबिल लोगों को लेते थे। तो आप देखोगे बहुत सारे महर कम्युनिटी के जो लोग थे जिनको अनटचेबल बोला जाता था, उनको महर रेजिमेंट में नौकरियां मिल गई। फिर जो बी आर अंबेडकर जी थे, आप कह सकते हो कि एक लीडिंग, लीडिंग क्रूसेडर थे ये आपका सोशल ऑपरेशन के अगेंस्ट में, कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट में। ये दलित मूवमेंट के लीडर, लीडर थे, इन्होंने भी आर्मी स्कूल में पढ़ाया है। उस समय पे देखिए दोस्तों, जो लोअर कास्ट के लोग थे, सो कॉल्ड लोअर क्लासेस थी, जिनको दबा दिया धर्म के ठेकेदारों में, उनकी हालत बहुत खराब थी। बॉम्बे प्रेसिडेंसी में 1829 की बात है कि भैया गवर्नमेंट स्कूल्स, वो स्कूल जो सरकार के खर्चे पे चल रहे हैं, उसके अंदर भी भैया अनटचेबल्स को घुसने की इजाजत नहीं है। फिर जब लोगों के अंदर थोड़ी बहुत कॉन्शियसनेस आई और वो अपने अधिकारों के लिए लड़ने लगे, तो कैसे ना कैसे करके उनको बाहर वरांडा के बाहर, मतलब क्लास के बाहर वरांडा में बैठने की परमिशन दे दी। अभी भी उनको क्लासरूम में घुसने की परमिशन नहीं थी, ताकि वो घुस के अपर क्लास के बच्चों को गंदा ना कर दें। अब इस तरीके के दकियानूसी ख्यालात, वाहियात ख्यालात थे उस समय के सोसाइटी में। यहाँ पे आपको कुछ लेडीज दिख जाएंगी दुबला कम्युनिटी की गुजरात में, जो कि मैंगोस लेके जा रही हैं मार्केट में।
ये जो दुबलास थे ये गुजरात के अपर कास्ट लैंड ओनर्स के लिए काम करते थे, उनके फील्ड में कल्टीवेशन करते थे और भी बहुत अलग तरीके के काम होते थे लैंडलॉर्ड्स के हाउस में जो ये लोग करते थे। फिर हम बात करते हैं demand for equality and justice. धीरे धीरे आप देखोगे अगर ऑपरेशन है तो उस ऑपरेशन के खिलाफ आवाज भी उठेगी और second half of the nineteen century से आप देखोगे बहुत सारी ऐसी नॉन ब्राह्मण कास्ट उठेंगी जो इस कास्ट डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट आवाज उठाएंगी, सोशल इक्वालिटी और जस्टिस की डिमांड करेंगी। जैसे सेंट्रल इंडिया में एक मूवमेंट शुरू हुआ, सतनामी मूवमेंट, जिसको शुरू किया गुरु घासीदास जी ने। ओके, ये लेदर वर्कर्स के बीच में काम करते थे और लेदर वर्कर्स के सोशल स्टेटस को इंप्रूव करने के लिए गुरु घासीदास जी ने बहुत काम किया, सतनामी मूवमेंट। ईस्टर्न बंगाल में हरिदास ठाकुर मतुआ जी थे, ठीक है। तो आप देखोगे Haridas Thakur Matua sect worked among Chandala cultivators. तो ये जो हरिदास जी थे ये चंडाल कल्टीवेटर्स के लिए काम कर रहे थे। इन चंडाल कल्टीवेटर्स के अगेंस्ट बहुत तरीके का डिस्क्रिमिनेशन होता था। तो हरिदास जी ने इन ब्राह्मणिकल टेक्स्ट के अगेंस्ट आवाज उठाई जो इस कास्ट सिस्टम को सपोर्ट करते थे। केरला में एजावा कास्ट के गुरु निकल के आए जिनका नाम था श्री नारायण गुरु। श्री नारायण गुरु ने बोला कि भैया ये आप जितने भी अलग अलग कास्ट के लोग हैं इनको बराबर का ट्रीटमेंट दीजिए, ये अलग अलग ट्रीटमेंट देना गलत है। उनके हिसाब से ह्यूमन काइंड की एक ही कास्ट है और उनका एक स्टेटमेंट था, ओरु जाति ओरु मतम ओरु दैवम मनुष्यम, one caste one religion one god for mankind. इनके एक शिष्य थे जिन्होंने बोला no caste no religion no god for human kind. बताइए उस शिष्य का नाम क्या था नीचे कमेंट सेक्शन में। फिर आप देखिए बहुत सारे सेक्ट्स नॉन ब्राह्मण कास्ट से आए हुए लोगों ने शुरू किए। इनका काम क्या था? इनका काम यह था कि भैया ये जो अपर कास्ट ने लोअर कास्ट के अगेंस्ट इतने सारे डिस्क्रिमिनेशन चला रहे हैं सोसाइटी में, इन डिस्क्रिमिनेशन को खत्म करना है। इसके लिए उन हैबिट्स को, उन प्रैक्टिसेस को खत्म करना पड़ेगा जिन प्रैक्टिसेस के बेसिस पे इन डोमिनेंट कास्ट के लोगों ने लोअर कास्ट के लोगों की सेल्फ एस्टीम को दबा रखा है। सबऑर्डिनेट कास्ट के बीच में आप कह सकते हो कि एक जागरूकता लानी पड़ेगी, इंस्पिरेशन लानी पड़ेगी, उनको बताना पड़ेगा कि भाई आपके खिलाफ जो कुछ भी हो रहा है गलत हो रहा है, इसके अगेंस्ट आवाज उठाइए। इस आवाज को उठाने का एक प्रोसेस ज्योतिबा वाई फूले जी ने बहुत अच्छे तरीके से शुरू किया। इन्होंने किताब लिखी थी गुलाम गुरी। आप देखिए ये one of the most vocal low caste leaders थे। अठारह सौ सत्ताईस में इनका जन्म हुआ था। क्रिश्चियन मिशनरीज द्वारा खोले गए स्कूलों में ये पढ़े थे। जैसे जैसे ये बड़े होते गए उन्हें कास्ट सोसाइटी का इनजस्टिस समझ में आने लगा। ये क्वेश्चन करने लगे कि ये जो ब्राह्मण्स ने भैया ये थ्योरी बना रखी है कि वो दूसरे से सुपीरियर है, ये थ्योरी गलत है, ये जो आर्यंस हैं ये गलत है। इनका ये बोलना है कि ये जो आर्यंस थे ये देश के बाहर से आए और देश से बाहर से आने के बाद इन्होंने यहाँ की जो डोमेस्टिक कास्ट है इनको दबाया। तो अगर ये अपर कास्ट के लोग अपने आप को आर्यंस बोलते हैं तो ये फॉरेनर्स हैं और जो लोअर कास्ट के लोग हैं वो इंडिया के इंडिजीनियस लोग हैं, इंडिया के इंडिजीनियस लोगों का लैंड है और ये फॉरेनर्स, ये जो आर्यनर्स है ये बाहर से आए हैं आर्यन और इन्होंने आके यहाँ के लोगों को दबा दिया है, इनको हराना जरूरी है, इनको यहाँ से बाहर के निकाल के फेंको।
ज्योतिबा भाई फूले जी ने बोला कि भैया ये जो लोअर कास्ट के लोग हैं, they are the true children of this country और ये आर्यंस आउटसाइडर्स हैं। ओके, इन्होंने बोला कि आर्यंस हमारे देश में आए बाहर से, लोअर कास्ट के लोगों को दबा के उनको इंफीरियर बोल दिया, अपने आप को अपर कास्ट बोल दिया, हमसे हमारी ज़मीनें छीन ली, हमसे हमारी ताकत छीन ली, जबकि ये जगह तो हमारी ही है, हम इंडिजीनस पीपल हैं, ये बाहर के लोग हैं। फिर जो राजा बाली का, देखिए एक राजा बाली नाम के राजा हुआ करते थे। राजा बाली कहा जाता था कि जब आर्यन इन्वेजन हो रहा था इंडिया में, तो ज्योतिबा बाई फूले जी ने बोला कि राजा बाली मराठा हर्टलैंड था ना, आप देखोगे कि महाराष्ट्र के इलाके में एक्टिव थे ज्योतिबा बाई फूले जी। अभी उस समय भी रीजनलिज्म था, पूरे देश की बातचीत नहीं होती थी। तो मराठा हर्टलैंड में ज्योतिबा बाई फूले जी ने बोला कि राजा बाली नाम का एक राजा था। अभी ये राजा बाली नाम का राजा आर्यन इन्वेजन से पहले यहाँ पे राज करता था। आर्यन इन्वेजन हुआ और ये जो गोल्डन एज था रूल का इंडिया में, वो गोल्डन एज चला गया। ओके, और ये आर्यंस जो कि फॉरेनर्स थे, ये बाहर से आके इंडिजीनियस लोगों को डोमिनेट करने लगे। तो यहाँ पे ज्योतिबा बाई फूले जी क्या बोल रहे हैं कि भैया ये जो शूद्र हैं, जो लेबरिंग क्लास हैं, जो अति शूद्र हैं, जो अनटचेबल्स हैं, इनको आपस में मिल जाना चाहिए और कास्ट डिस्क्रिमिनेशन के खिलाफ एक जंग छेड़नी चाहिए। इसके लिए आप देखोगे कि ज्योतिबा बाई फूले जी ने सत्य शोधक समाज की स्थापना की, जो कि कास्ट इक्वालिटी पर ध्यान देता था। फिर अगर बात करें आप तो भैया फूले जी ये जो नेशनलिज्म की भावना उठ रही थी उस समय पे, उसके अगेंस्ट बोलते थे। आपको पता है उस समय पे नेशनल की नेशनलिज्म की भावना उठ रही थी, एंटी कॉलोनियलिज्म की भावना उठ रही थी। तो यहाँ पे फूले जी क्या बोल रहे हैं कि ये जो ब्राह्मण्स हैं, इन्होंने रिलीजन के नाम की तलवार पे हजारों सालों तक लोअर क्लास के लोगों का गला वाटा है, काटा है, और अब ये नेशनलिज्म के नाम पर बोल रहे हैं कि शूद्र, मुस्लिम और पारसी को मिलके अंग्रेजों के खिलाफ लड़ना चाहिए। ये गलत है। ये हमारा इस्तेमाल करके हमें एक करके अंग्रेजों के खिलाफ लड़के उनको भगाने के बाद फिर से वो वही कर देंगे जो पहले हुआ है, यानी लोअर कास्ट को वो लोअर कर देंगे और अपर कास्ट को वो अपर कर देंगे। तो आप देखिए यहाँ पे भरोसा इस हद तक कम हो चुका था, कास्ट की जो हायरार्की थी और जो कास्ट सिस्टम था वो इस हद तक डोमिनेंट था कि ज्योतिबा बाई फूले जी को नेशनलिस्टिक लीडर्स में भरोसा ही नहीं था। उनका यह कहना था कि ये ब्राह्मण्स जो आज की डेट में नेशनलिज्म का झंडा उठाए आगे घिर रहे हैं और बोल रहे हैं कि भैया सबको एक होना चाहिए, ये खुद एक होने के सिद्धांत को नहीं मानते हैं, इन्होंने हजारों साल तक धर्म के नाम पे हमको काटा है और अब ये एकता की बात करते हैं बाहर के लोगों को भगाने के लिए, यह गलत है। ठीक है, अगर हम लोग मिल के बाहर के लोगों को भगा भी देते हैं तो फिर अपर कास्ट हमको बाद में दबाएगी। तो इस हद तक आप कह सकते हो कि घृणा भर चुकी थी इनके अंदर। 1873 में फूले जी ने गुलामगिरी नाम की किताब लिखी, जिसका मतलब है स्लेवरी।
इस किताब को इन्होंने लगभग 10 साल बाद लिखा था अमेरिकन सिविल वॉर पे। अमेरिकन सिविल वॉर में क्या हुआ था, ब्लैक वर्सेस व्हाइट की ये लड़ाई थी। यहाँ पे आप देखोगे कि जब अमेरिकन सिविल वॉर खत्म हुआ तो अमेरिका में स्लेवरी खत्म हो गई। फूले साहब ने गुलामगिरी नाम की किताब लिखी और इसको उन अमेरिकन्स को डेडिकेट किया जिन्होंने लड़ाई की स्लेव्स को फ्री करने के लिए, गुलामों को फ्री करने के लिए यूएस में। और उन्होंने बोला यूएसए में ये जो स्लेव की प्रथा है, इंडिया में जो लोअर कास्ट की प्रथा है, कुछ कुछ एक जैसी है। यानी यहाँ पे ज्योतिबा बाई फूले जी इंडिया के लोअर कास्ट को अमेरिका के स्लेव्स के साथ कंपेयर कर रहे हैं। ओके, फिर ज्योतिबा बाई फूले जी ने हमारे देश के और भी मार्जिनलाइज सेक्शंस और वुलनरेबल सेक्शंस के सपोर्ट में आवाज उठाई है। जैसे कि आपको पता है कि अपर कास्ट सोसाइटी में वुमेन की हालत बहुत खराब थी, तो उनके फेवर में बोला है ज्योतिबा बाई फूले जी ने, बोला है कि इनको एजुकेट करना चाहिए। जो लेबर क्लास थी उसकी जो माइजरीज थी उसके अगेंस्ट बोला है, जो लोअर कास्ट का ह्यूमिलिएशन होता था उसके अगेंस्ट बोला है। और आप देखोगे कि ज्योतिबा फूले, फूले जी के बाद बहुत सारे इंडिया में मेजर लोअर कास्ट के प्रो कंडीशंस पैदा करने वाले लीडर्स उभरेंगे, जैसे बी आर अंबेडकर जी, जैसे E V Ramaswamy Naicker ji. B R Ambedkar ji western इलाके में ज्यादा एक्टिव थे, Gujarat Bombay. E V Ramaswamy Naicker ji southern India में ज्यादा एक्टिव थे। फिर अंबेडकर साहब की बात की जाए दोस्तों, तो अंबेडकर साहब ने भी प्रो जो डिप्रेस क्लासेस थे उनके लिए बहुत सारे मूवमेंट्स को लीड किया। आप देखोगे अंबेडकर साहब ने ऐसे बहुत से मूवमेंट्स को लीड किया। कुछ ऐसे बादिंग गार्ड्स थे, कुछ ऐसे टैंक्स थे जहां पे लोअर क्लास के लोगों को पानी पीना अलाउड नहीं था, तो लोअर कास्ट के लोगों को लीड करते हुए अंबेडकर साहब लेके गए और वहां पे पानी पिया। यहाँ पे आपको गेटवे दिखाया जा रहा है मदुरई टेम्पल का, जो कि थॉमस डैनियल ने सत्रह सौ बानवे में पेंट किया था। आप देख सकते हैं मीनाक्षी टेम्पल इन मदुरई, ये रास्ता दिखा रहा है आपको। और इस रास्ते पे आप कह सकते हो कि जो डिप्रेस क्लास के लोग थे उनका जाना अलाउड नहीं था जब तक टेम्पल एंट्री मूवमेंट ना शुरू हुआ। अंबेडकर साहब की यहाँ पे बात करते हैं, महार फैमिली में इनका जन्म हुआ था। छोटे से इनको कास्ट प्रेजुडाइज सोसाइटी में दिखने लगी थी, ऑब्वियस सी बात है वो प्रेवलेंट थी। जो भी लोअर कास्ट के लोग थे उनको एक कास्ट प्रेजुडाइज दिखती थी, जो भी अपर कास्ट के लोग थे उनको दिखती थी। अपर कास्ट के लोग इसको प्रमोट करते थे क्योंकि ये उनको एक एडवांटेज देती थी। स्कूल में अंबेडकर साहब को फोर्स किया जाता था कि वो क्लासरूम के बाहर जमीन पे बैठे, उनको टैप से पानी नहीं पीने दिया जाता था जिस टैप से अपर क्लास के बच्चे पानी पीते थे। अपना स्कूल खत्म होने के बाद फेलोशिप के थ्रू ये यूएसए में पढ़ने गए। उन्नीस सौ उन्नीस में जब ये इंडिया में वापस आए उस समय पे उन्होंने इस इशू के बारे में बहुत कुछ लिखा कि कैसे अपर कास्ट ने इंडियन सोसाइटी को डोमिनेट करके रखा है। उन्नीस सौ सत्ताईस में अंबेडकर जी ने एक टेम्पल एंट्री मूवमेंट चलाया जिसमें इनकी महार कास्ट के लोगों ने इनका साथ दिया। ऑब्वियस सी बात है जो ब्राह्मण पीस्ट है वो नाराज हो जाएंगे, लेकिन तब भी अंबेडकर साहब रुके नहीं और उन्होंने इन टेम्पल्स के अंदर जो टैंक्स थे वहां पे जाके लोगों को लेके गए और पानी पिया। ऐसे तीन टेम्पल एंट्री मूवमेंट हमको देखने को मिलेंगे अंबेडकर साहब ने जो लीड किए उन्नीस सौ सैंतीस, सत्ताईस से लेके पैंतीस के बीच में।
इन टेम्पल एंट्री मूवमेंट्स का साफ साफ एक एम था कि भैया जो सो कॉल्ड लोअर कास्टेस थी, जिनको दबा रखा था, उनको ये बताना कि आप कहीं से भी डिसएडवांटेज नहीं है, अपने राइट्स के लिए लड़िए, और पूरे सोसाइटी को बताना कि देखिए आपकी सोसाइटी ने कैसे लोअर क्लास के लोगों को दबा रखा है। नॉन ब्राह्मण मूवमेंट की बात करें तो भैया ये साउथ इंडिया में भी शुरू होगा। धीरे धीरे आप देखेंगे बहुत सारी ऐसी नॉन ब्राह्मण कास्ट आई जिनकी एजुकेशन बढ़ी, वेल्थ बढ़ा, इन्फ्लुएंस बढ़ा। आप देखोगे धीरे धीरे ये समझा जाने लगा इन लोअर कास्ट में कि भैया ये जो आर्यंस है ना, ये जो ब्राह्मण है सोसाइटी में, ये एक्चुअली में आर्यंस हैं, ये बाहर से आए हैं और बाहर से आके इन्होंने यहाँ पे जो लोग रहते हैं उनको सब्जुगेट कर दिया। ये जो नोशन था ये साउथ इंडिया में बहुत तेजी से बढ़ा, क्योंकि साउथ इंडिया में जो रेस है उसको बोला जाता है द्रविडियन रेस, और द्रविडियन रेस को ये लगने लगा कि ये जो आर्यंस है जो कि नॉर्थ इंडिया में डोमिनेंट थे, ये लोग बाहर से आए, इन्होंने पहले नॉर्थ इंडिया के लोगों को सब्जुगेट किया और अब ये साउथ इंडिया के लोगों को सब्जुगेट कर रहे हैं, जो कि गलत है। असल में दोस्तों उस समय पे कास्ट सिस्टम हमारी सोसाइटी की इतनी बड़ी प्रॉब्लम थी ना, लोग परेशान हो चुके थे। ये जो अपर क्लास के लोग थे, धर्म के ठेकेदार, इन्होंने परेशान कर दिया बाकी लोगों को, मतलब पीछे पड़ गए, उनको जीना हराम कर दिया इन लोगों ने। तो ऑब्वियस सी बात है अब इस तरीके की चीजें तो होंगी। तुम कौन होते हो धर्म के ठेकेदार बनने वाले? तुम कौन होते हो किसी को दबाने वाले कास्ट के नाम पे? तुम्हें किसने ठेका दिया कि भगवान ऊपर से उतर गया था तुम्हें ठेका देने? किसी ने भगवान को देखा नहीं है, तुमने अपनी एडवांटेजेस पोजीशन का फायदा उठा के एक नीचे कमजोर आदमी को दबा दिया, तो तुमने कौन सी बड़ी चीज कर ली? तब अब उसका बैकलैश तो हो गई। तो बैकलैश देखने को मिलता है हमें यहाँ पे। यहाँ पे एक कैरिज्मेटिक पर्सनालिटी उठ के आएंगे, ईवी रामस्वामी नायकर, पेरियार भी बोला जाता है, मिडिल क्लास फैमिली से थे। शुरुआत में ये एसेटिक थे, इन्होंने संस्कृत स्क्रिप्चर्स को सुना था और कांग्रेस के मेंबर भी बने। गुस्सा इनको तब आया कि एक बार नेशनलिस्ट की मीटिंग हो रही थी कांग्रेस की ही मीटिंग में, और वहां पे जो सीटिंग अरेंजमेंट था वो कास्ट के आधार पर था। मतलब कि कांग्रेस की मीटिंग हो रही है, नेशनलिस्ट मिल रहे हैं, देश के लिए बातचीत हो रही है, और वहां पे भी तुम कास्ट डिस्टिंक्शन पे ध्यान दे रहे हो। अब तुम एक फॉरेन पावर से लड़ रहे हो और अपने ही ऑर्गेनाइजेशन में कास्ट की चीजों पे ध्यान दे रहे हो, तो तुम तो अपने आप को अंदर से ही कमजोर कर रहे हो ना। इन्होंने कांग्रेस ही छोड़ दी। इनको अब तक ये समझ में आ चुका था कि जो अनटचेबल्स हैं उनको अपनी डिग्निटी के लिए खुद लड़ना पड़ेगा। और फिर पेरियार जी ने फाउंड किया सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट। इन्होंने बोला कि जो अनटचेबल्स हैं साउथ इंडिया में, they are the true upholders of an original Tamil and Dravidian culture, और इसको दबाया गया है ब्राह्मण्स के द्वारा, इसको रोकने की जरूरत है। फिर इनको लगा all religious authorities saw social divisions and inequality as God given. ये जो अपर कास्ट थे ना, ये करते क्या थे? ये बोलते थे कि ये जो कास्ट के नाम पे सोसाइटी बटी है ये तो भगवान ने बांटी है, हम थोड़ी ना इसमें कुछ कर सकते हैं। अभी कभी ना कभी तो आपको कुछ ना कुछ गलत काम को जस्टिफाई करने में आपको एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रीजन देना पड़ेगा। और ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रीजन क्या था इन धर्म के ठेकेदारों का कि भैया हम थोड़ा ना लेके आए हैं, हमें तो भगवान ने बड़ा बनाया है, तुम्हें तो भगवान ने छोटा बनाया है, तुम तो जन्म से अनटचेबल हो। इस तरीके की चीजें लोगों ने चालू कर रखी थी।
पेरियार जी ने बोला सब बकवास है, ये जो हिंदू स्क्रिप्चर्स हैं बकवास है, मनुस्मृति में जो कुछ भी लिखा है बकवास है, भगवत गीता और रामायण में जो कुछ भी लिखा है बकवास है। अगर आपका कास्ट सिस्टम को जस्टिफाई कर रहा है कोई को, अगर domination of man over women justify हो रहा है, तो जिस स्क्रिप्चर में भी ये सब चीजें लिखी हैं वो स्क्रिप्चर्स बकवास है। आप देखो दोस्तों कि पेरियार जी ने अपनी किताबों में क्या लिखा, थरा मुखुर्थम। इन्होंने लिखा कि वो संस्कृत के टेक्स्ट जो एक वुमेन को अपने हस्बैंड का गुलाम बना दें वो कैसे सही हो सकते हैं। कभी इस तरीके से जब सोसाइटी को रिफॉर्म करने की बातचीत होगी तो जो ऊपर पे लोग बैठे हैं जिनके हाथ में एक ताकत है, वो क्या उस ताकत को इतनी आसानी से जाने देंगे? वो भी उसको चैलेंज करेंगे। तो यहाँ पे और जो हायर कास्ट थे उन्होंने भी अपने ग्रुप बना लिए, तो सनातन धर्म सभा बन गई, भारत धर्म महामंडल बन गया, ब्राह्मण सभा बन गई, इनमें बहस होने लगी। उन्होंने बोला कि नहीं भाई कास्ट डिस्टिंक्शन तो सही है, कास्ट डिस्टिंक्शन जरूरी है, हिंदू धर्म का जो बेस है वो कास्ट डिस्टिंक्शन है, हम ऊपर हैं, तुम नीचे हो, तुम अनटचेबल हो, तुम नीचे जन जाति में पैदा हुए तो तुम तो दबोगे ही, ये सब तो स्क्रिप्चर्स में लिखा है, ये सब तो भगवान ने किया है। इस तरीके से इस सब चीजों को जस्टिफाई किया जाने लगा। लेकिन ये जस्टिफाई होने वाली थी नहीं, क्योंकि जो चीज गलत है उसको आप कभी जस्टिफाई कर नहीं सकते हो। आगे चलते हैं। फाइनली हम लोग चैप्टर को खत्म करने पे आ गए। यहाँ पे सबसे पहले ब्रह्म समाज की बात हुई, 1830 में बना था। हर तरीके की आइडोलेट्री प्रैक्टिस को इसने हटाया, ठीक है, सेक्रीफाइस को हटाया, उपनिषद में भरोसा रखते थे ये। रिलीजियस प्रैक्टिस, उन रिलीजियस प्रैक्टिसेस का खंडन करते थे जिन्होंने सोसाइटी को तोड़ दिया था, ठीक है। इन्होंने हिंदुइज्म और क्रिश्चियनिटी के अच्छे प्रभावों को सामने लाने की कोशिश की, ओके, निगेटिव डायमेंशंस को अलग किया और पॉजिटिव डायमेंशंस को इनकॉर्पोरेट करने की कोशिश की। एक बहुत मेजर पर्सन जो ब्रह्मो समाज के साथ एसोसिएटेड थे वो थे केशव चंद्र सेन। फिर आगे बात की जाए हेनरी विवियन डिरोजियो की, 22 साल पे ही इनकी मृत्यु हो गई। 16 साल पे ही हिंदू कॉलेज कलकत्ता में पढ़ाने लगे थे। रेडिकल आइडियाज थे इनके। इनके फॉलोअर्स ने एक मूवमेंट शुरू किया जिसका नाम था यंग बंगाल मूवमेंट। काम क्या था इनका? वुमेन की पढ़ाई को प्रमोट करो, freedom of thought and expression, French revolution के सिद्धांत से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे। ट्रेडिशनल थॉट प्रोसेस और कस्टम्स को सीधे सीधे साइड हटाओ। ये आपको दिख रहा है हेनरी विवियन डिरोजियो, ये एक एंग्लो इंडियन थे। फिर आगे बात की जाती है रामकृष्ण मिशन और स्वामी विवेकानंद जी की। देखिए रामकृष्ण मिशन पढ़ा है रामकृष्ण परमहंस जी के नाम पे, जो कि स्वामी विवेकानंद जी के गुरु थे। स्वामी विवेकानंद जी का टाइम पीरियड था अठारह से 1902। स्वामी विवेकानंद जी फेमस किसके लिए हैं? वर्ल्ड पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन्स जब हुई थी शिकागो में 1893 में, तो वहां पे उन्होंने लेक्चर दिया था। और जब उन्होंने लेक्चर दिया ना भाई, बाद में आप देखोगे न्यूयॉर्क हेरल्ड में एक रिपोर्ट छपी जिसमें बोला गया we feel how foolish it is to send missionaries to this learned nation, यानी हम क्रिश्चियन मिशनरीज को भेज रहे हैं इंडिया में इनको सिखाने के लिए, हम इन लर्न लोगों को कहां सिखा पाएंगे।
स्वामी विवेकानंद जी का जो रियल नाम था वो था नरेंद्र नाथ दत्त। इन्होंने वेदांता की फिलॉसफी को मॉडर्नाइज तरीके से दुनिया भर में दिखाया। साथ साथ इन्होंने ये भी समझा कि भाई भारत के लोगों के सामने पोवर्टी और माइजरी किस हद तक आगे बढ़ चुकी है, मासेस की कंडीशंस को रिफॉर्म करना, उनको ऊपर उठाना किस हद तक जरूरी है। इन्होंने लोगों को आवाज लगाई कि भैया आप अपने घर के अंदर के धर्म में ही मत घुसे रहिए, देश की सेवा में बाहर निकलिए। और वो नेशनलिज्म जो कि एक शुरुआती फेज में था, नेसेंट स्टेज में था, उस नेशनलिज्म को एग्रेसिवनेस प्रोवाइड करने की कोशिश की स्वामी विवेकानंद जी से, कैसे सोसाइटी में यूनिफॉर्मिटी और इक्वलिटी को लाने की कोशिश के साथ। इसलिए स्वामी विवेकानंद जी को बोला जाता है symbol of a new spirit and a source of strength for the future. बात की जाए प्रार्थना समाज की, अठारह सौ सड़सठ में बॉम्बे में शुरू हुआ, आत्माराम पांडुरंग जी ने शुरू किया था इसको। काम क्या था? कास्ट रिस्ट्रिक्शंस को हटाओ, चाइल्ड मैरिज को हटाओ, वुमेन के एजुकेशन को प्रमोट करो, विडो रीमैरिज पे जो बैन लगा है इसको हटाओ। इन्होंने हिंदू, बुद्धिस्ट और क्रिश्चियन टेस्ट की अच्छी अच्छी बातों को कंसोलिडेट करके लोगों को सिखाना शुरू किया। फिर वेद समाज की बात करते हैं। मद्रास चेन्नई में बनाया गया इसको अठारह सौ चौंसठ में, ब्रह्म समाज से इंस्पायर्ड था। इसने बोला कास्ट डिस्टिंक्शन हटाओ, विडो रीमैरिज को प्रमोट करो, वुमेन्स एजुकेशन को प्रमोट करो, वन गॉड में बिलीफ को बढ़ाइए, सुपरस्टिशंस को कंडेम करिए, ऑर्थोडॉक्स हिंदुइज्म की जो गलतियां हैं उनको सामने लेके आइए। फिर मुस्लिम रिफॉर्म्स मूवमेंट में बात की जाए तो भैया सबसे पहले Aligarh movement, Mohammedan Anglo Oriental College के जो फाउंडर थे सैयद अहमद अली खान, 1875 में अलीगढ़ में इन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की स्थापना की, जिसका उस समय पे नाम था मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज। यहीं से शुरू हुआ आपका अलीगढ़ मूवमेंट। इस कॉलेज में सर सैयद अहमद खान साहब ने मॉडर्न एजुकेशन प्रोवाइड की, वेस्टर्न साइंस को बच्चों को पढ़ाना शुरू किया और हिंदू ये जो मुस्लिम धर्म था इसके अंदर जो दकियानूसी ख्यालात थे उसको हटाने की कोशिश की और मुस्लिम्स को इन्होंने बोला कि अपनी एजुकेशन पे ध्यान दो, अपने आप को काबिल बनाओ, ना कि अपने धर्म के दकियानूसी ख्यालात में घुसे रहो। फिर सिख सभा मूवमेंट, यहाँ पे भी देखिए रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट का मतलब ही यही था, चाहे हिंदू धर्म हो, चाहे मुस्लिम धर्म हो, चाहे सिख धर्म हो, आप अपने धर्मों के दकियानूसी ख्यालात से बाहर निकले, मॉडर्नाइज्ड वे लेके आइए, अपने धर्म को साइंटिफिक और रैशनलिस्ट आइडियाज के हिसाब से आप रिफॉर्म करिए। सिंह सभा मूवमेंट की बात की जाए तो भैया सिख का रिफॉर्म ऑर्गेनाइजेशन आप देखोगे पहली जो सिंह सभा बनी वो बनी अमृतसर 1873 में और लाहौर 1879 में। सिखिज्म के अंदर जो सुपरस्टिशंस, कास्ट डिस्टिंक्शंस आ गए थे उनको रोकने की जरूरत थी। हालांकि सिखिज्म के अंदर हिंदू धर्म जितने सुपरस्टिशंस और कास्ट डिस्टिंक्शंस नहीं थे, ना ही मुस्लिम धर्म के अंदर हिंदू धर्म जितने सुपरस्टिशंस और कास्ट डिस्टिंक्शंस थे, बट फिर भी जो भी थे उनको निकालना बहुत जरूरी था। मॉडर्नाइज्ड वे ऑफ टीचिंग जरूरी थी, इसलिए सिंह सभा मूवमेंट शुरू किया गया। यहाँ पे आपको फोटो नजर आ रही है खालसा कॉलेज अमृतसर की, जिसकी स्थापना अठारह सौ बानवे में की गई थी सिंह सभा मूवमेंट के लीडर्स के द्वारा। फाइनली बात करते हैं black slaves and white planters की। गुलामगिरी किताब में ज्योतिबा राव फूले जी ने इंडिया की जो कास्ट सिस्टम की प्रॉब्लम है उसको अमेरिका के स्लेवरी सिस्टम की प्रॉब्लम के साथ रोका गया। स्लेवरी में क्या होता था अफ्रीका से थोक के भाव इन स्लेव्स को खरीदा जाता था और इनको यूएसए लेके जाया जाता था। यूएसए में खासकर साउदर्न यूएसए में प्लांटेशंस में ये लोग काम करते हैं। बहुत समय तक आप देखोगे अमेरिका की हिस्ट्री में कि नॉर्दर्न यूएसए में स्लेवरी बैन थी, बट साउदर्न यूएसए में स्लेवरी लीगल थी और बहुत परेशान किया गया भाई इन स्लेव्स को। इनको विप किया जाता, मारा जाता था, सुबह से लेकर शाम तक इनसे काम कराया जाता था, टॉर्चर किया जाता था, ठीक है, इनको ह्यूमिलिएट किया जाता था। यहाँ पे आपको दिख रहा है कैसे यहाँ पे ये स्लेव्स खड़े हुए हैं दोस्तों, देखिए इनकी बोली लग रही है। कहाँ का है ये slave sale? South Carolina USA, 1856 की फोटो है, जहाँ बहुत सारे अंग्रेजी व्हाइट मैन खड़े हैं और उन स्लेव्स की बोली लगा रहे हैं। अमेरिकन रेवोल्यूशन जो हुआ था 1776 में, उसके डिक्लेरेशन में जो लिखा था उस डिक्लेरेशन के अगेंस्ट था ये स्लेवरी की प्रथा। तो बहुत लंबे समय तक ये बोला गया यूएसए में कि आप अपने ये अमेरिकन रेवोल्यूशन के बेसिक मूल सिद्धांतों को नहीं मान रहे हो। और अब्राहम लिंकन जो कि यूएस के कैरिज्मेटिक प्रेसिडेंट थे, उन्होंने एक बहुत बड़ी जंग लड़ी है स्लेव प्रथा के अगेंस्ट में और फाइनली स्लेवरी को यूएसए में बैन किया गया। तो I hope आपको इस वीडियो से कुछ जानने को मिला होगा दोस्तों। क्लास एट्थ की चैप्टर एट फिनिश हो चुका है। अगले वीडियो में आपको चैप्टर नाइन के बारे में बताऊंगा। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर किए बिना मत जाइएगा, ठीक है। बाकी और इन्फॉर्मेशन के लिए आप मेरे चैनल पे मेंबर भी बन सकते हैं। Have a great day, good bye.